नमस्कार दोस्तों, Share Market Ke Guruji में आप सभी का स्वागत है। यहाँ पर आप देख सकते हो मैंने चार्ट ओपन किया है Banas Finance stock का। एक हफ्ते के अंदर 18% यह stock गिर चुका है। तो दोस्तों जानेंगे इस कंपनी के फंडामेंटल का आज का जो अपडेट है वो, और जानेंगे सारी जानकारी। तो दोस्तों मैं आपको बताना चाहूँगा, जैसे कि मैंने आपको पहले ही अलर्ट कर दिया था, Banas Finance stock जब एक सौ बारह रुपये के ऊपर ट्रेड कर रहा था और अपर सर्किट लगा रहा था, तभी मैंने आपको बोला था कि यह stock में इन्वेस्टमेंट करना रिस्की है। अभी यहाँ पर आप देख सकते हो बहुत ज़्यादा यहाँ पर लोअर सर्किट लगी हुई है और 18% यह stock गिर चुका है। तो दोस्तों अब आपको इस stock में क्या करना चाहिए वो हम अच्छे से जानेंगे और समझेंगे। जैसे कि मैंने आपको बताया था, कंपनी का जो मार्केट कैप है बहुत छोटा है। यहाँ पर आप देख सकते हो दो सौ इक्यानवे करोड़ का मार्केट कैप हो गया है आज का, और पीई रेशियो 16 के आसपास नज़र आ रहा है। जैसे कि मैंने आपको पहले ही बोला था कि यह stock के अंदर शेयर होल्डिंग पैटर्न में रिटेलर बहुत ज़्यादा घुसे हुए हैं और प्रोमोटर सिर्फ 13% ही है, और डीआईआई वालों ने यह stock के अंदर zero point zero ten percent ही इन्वेस्टमेंट किया हुआ है। एक नज़रिए से यह stock में इन्वेस्टमेंट करना शेयर होल्डिंग पैटर्न के हिसाब से रिस्की है। अब आपको दोस्तों मैंने पहले ही बताया था कि यह stock में प्रॉफिट बुकिंग कर लेना चाहिए आपको, और आपने नहीं किया, जिन लोगों ने नहीं किया वो लोग इस stock के अंदर फंसे हुए हैं। अब उन लोगों को क्या करना चाहिए, जब तक अब लोअर सर्किट नहीं हटती है तब तक उन लोगों को होल्ड करना चाहिए। जब लोअर सर्किट हटती है और यह stock में वापस अपर सर्किट लगती है और जैसे ही यह stock आपने जिस प्राइस पे ख़रीदा है उस प्राइस को क्रॉस करता है तो वहाँ से आप तुरंत लालच किए बिना प्रॉफिट बुकिंग कर लीजिएगा। या तो फिर लॉन्ग टर्म इन्वेस्टमेंट करना चाहते हो आप तो आप अपनी मर्जी से कर सकते हो। मेरे हिसाब से तो यह stock में इन्वेस्टमेंट करना लॉन्ग टर्म में रिस्की है। और दोस्तों आपको अपने एक्सपर्ट या अपने ब्रोकर से राय लेनी हो तो आप ले सकते हो। और दोस्तों Share Market के ऐसे इंपॉर्टेंट stock की जानकारी के लिए हमारी चैनल Share Market Ke Guruji को प्लीज़ सब्सक्राइब करके बेल आइकन ऑन कर दे, ताकि इंपॉर्टेंट वीडियो की हर एक नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे और आपका अच्छा खासा मुनाफा होता रहे। जय हिंद।